हेलो व्यूअर्स, मैं हूं गोल्डी और goldies kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
इस गर्मी स्पेशल में आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ फिर से बहुत ही इंटरेस्टिंग सी falooda की रेसिपी। falooda तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन इस तरीके से आपने falooda शायद पहले कभी नहीं ट्राई किया होगा। और ये गाइस बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ most requested video rose syrup की रेसिपी। काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताया था, फेसबुक पे भी, यूट्यूब पे भी, कि उन्हें rose syrup की रेसिपी चाहिए जो इंस्टेंट बन करके तैयार होती है और मार्केट में बिकने वाले महंगे rose syrup से भी बहुत ही अच्छी आप rose syrup घर पे बना करके तैयार कर सकते हैं और आप इसे सालों साल तक कैसे स्टोर कर सकते हैं ये भी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा।
अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं सारे प्रोसीजर आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप, तो आप इसे ज़रूर फॉलो करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ले ली है सेवई, ये नॉर्मल वाली सेवई है और लगभग आधा कप हमने यहाँ पे सेवई ले ली है और इस सेवई को हमें अच्छी तरीके से बॉईल करना है, पका लेना है। वैसे तो falooda में आपने खाया होगा जो falooda डाला जाता है वो कॉर्नफ्लावर का बनता है, तो उसकी भी रेसिपी मेरे चैनल पे दी गई है। बट इंस्टेंट और रॉयल तरीके से अगर आप falooda बनाते हैं तो इस तरीके से सेवई से बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो उसके लिए हमने यहाँ पे ले लिया है एक पैन और इस पैन में हम ऐड करेंगे पानी, लगभग एक गिलास। पानी डालने के बाद पानी को हमें दो मिनट के लिए अच्छी तरीके से गर्म करना है। और अब मैं इस गर्म पानी में हम तैयार किए हुए यानी कि अपनी नॉर्मल वाली सेवई हम डाल देंगे। हमें इस सेवई को बिल्कुल भी रोस्ट वगैरह कुछ नहीं करना, बस ऐसे ही ऐड कर देना है। सेवई डाल करके सेवई को हमें अच्छी तरीके से बॉईल कर लेना है, यानी अच्छी तरीके से पका लेना है ताकि सेवई हमारी अच्छे से पक जाए और जब हम falooda में खाएं तो बहुत अच्छे इसका टेस्ट आए। तो हम इस सेवई को बिल्कुल भी ढक करके नहीं पकाएंगे, वरना जो मिक्सचर है वो गिर सकता है। तो हम इसे खुले ही पकाएंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। तो जब तक हमारी ये सेवई मीडियम फ्लेम पे पक रही है तब तक हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस में आप देख सकते हैं मैंने लिया है सब्जा सीड्स, लगभग दो बड़े चम्मच के करीब। सब्जा सीड्स को चिया सीड्स भी कहा जाता है। ये बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं गाइस गर्मियों में। गर्मियों में आप इसे जब खाते हैं तो आपके पेट को ये ठंडक रखता है। इतना ही नहीं, ये आपके वेट लॉस को भी कम करने में काफ़ी मदद करता है और इसकी बहुत ही अच्छी अच्छी हेल्दी ड्रिंक बनाई जा सकती है। तो अगर आप इसके ड्रिंक की रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बताइए। तो अब इस चिया सीड्स को हमें अच्छी तरीके से भिगोना है ताकि अच्छे से फूल जाए। तो दो चम्मच हमने यहाँ पे चिया सीड्स लिया है ना, अब ये फूल करके लगभग दस से बारह गुना हो जाएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पर लूँगी एक बोल और अब इस बोल में हम चिया सीड्स को ऐड करेंगे। चिया सीड्स डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पानी, लगभग एक गिलास हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये देखिए पूरा बोल फुल हो चुका है। तो अब मैं इसे अच्छी तरीके से कर लेती हूँ मिक्स और मिक्स करने के बाद मुझे इसे ढक करके लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देना है ताकि अच्छी तरीके से फूल जाए।
और ये लीजिए, सेवई भी हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से पक गई है। ये देखिए एकदम पास से परफेक्ट, एकदम इसी तरीके से सेवई हमें पकाना था, ओवर कुक हमें नहीं करना है। तो इस स्टेज पे मैं फ्लेम को करूँगी ऑफ और इस सेवई को हमें तुरंत ठंडे पानी से धोना होगा और फिर मैं इसे तुरंत ही बर्फ़ वाले पानी में डालूँगी ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस पूरी तरीके से रुक जाए और ये जैसा है वैसे ही रहे। तो इसे अच्छे से धोने के बाद अब मैं डायरेक्टली एक बर्फ़ वाले पानी में से डालूँगी। तो हमने लिया है एक बोल, इसमें रखा है बर्फ़ और इसमें मैं ऐड करूँगी पानी, यानी कि बर्फ़ वाला पानी तैयार है और अब मैं इसमें सेवइयों को डाल दूँगी। और ये देखिए, हमने यहाँ पे सेवइयों को पानी में डाल दिया है। तो अब मैं इसे डायरेक्टली फ्रिज में डाल दूँगी ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए, ताकि मैं जब falooda बनाऊँ तो बहुत ही बढ़िया इसका मज़ा आए खाने में। तो हमारे यहाँ पे दो चीज़ रेडी हो चुकी है, सेवई और सब्ज़ा। और अब बाकी है यहाँ पर बनाने की कस्टर्ड मिल्क, जो कि royal falooda में डाला जाता है। आप चाहें तो नॉर्मल मिल्क भी ऐड कर सकते हैं, बट कस्टर्ड मिल्क डालने से ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैंने ले लिया है यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर, वेनिला फ्लेवर का मैंने यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर लिया है। आप यहाँ पे किसी ब्रांड के कस्टर्ड पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। <coughs> वैसे वैसे तो वैसे तो कस्टर्ड मिल्क बहुत लोग एग से भी बनाते हैं, बट यहाँ पर जो मैंने पैकेट लिया है ना, ये प्योर वेजिटेरियन है और वेनिला फ्लेवर का है, तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए, मैं इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो लगभग दो या तीन बड़े चम्मच के करीब हम यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर लेंगे। कस्टर्ड पाउडर को मिक्स करने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक बोल और इस बोल में दो से तीन चम्मच के करीब हम यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो पानी मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसे अच्छी तरीके से पहले मिक्स करूँगी। इसका घोल एकदम परफेक्ट होना चाहिए, क्योंकि जब मैं इसे पकाऊँगी ना तो बिल्कुल भी लम्स नहीं होना चाहिए, एकदम स्मूथ इसका टेक्सचर होना चाहिए। तो इस वजह से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इन्हें मिक्स करेंगे। पानी डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी दूध। हम यहाँ पे एक कप दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहें तो बिना दूध के भी इसे बना सकते हो। तो लगभग एक कप हमने इसमें दूध ऐड किया है। दूध डालने के बाद मुझे इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। दूध डालने के बाद अब मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। और आप चाहें तो इसमें चीनी ऐड करना चाहते हैं तो इस स्टेज पे आप यहाँ पे लगभग दो से तीन बड़े चम्मच के करीब चीनी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चीनी ऐड नहीं करने वाली हूँ, मैं इसे और ज़्यादा टेस्टी रॉयल बना रहे हैं तो और ज़्यादा टेस्टी बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ मिठाई मेड, यानी कि मिल्क मेड, कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो हम यहाँ पे लगभग 200 ग्राम के करीब कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे। तो आप यहाँ पे किसी ब्रांड के कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप कंडेंस मिल्क की रेसिपी देखना चाहते हैं तो आपको ऊपर आई बटन दिख रहा होगा, वहाँ से आप इसकी रेसिपी देख सकते हैं। तो मैं कंडेंस मिल्क को इस तरीके से ओपन करूँगी। थोड़ा सा कंडेंस मिल्क मेरे हाथों पे स्प्रेड हो गया है और ये देखिएगा इस थोड़ा सा टाइम लगता है, बहुत हार्ड है, पैकिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त है। तो अब मैं इसमें लगभग 200 ग्राम के करीब कंडेंस मिल्क ऐड करूँगी। कंडेंस मिल्क डालने के बाद अब मुझे इसे अच्छी तरीके से करना है मिक्स। ये देखिए आधा कंडेंस मिल्क मैंने बचा लिया है और अब मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि सभी चीज़ों को हमने यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम जल्दी से कस्टर्ड मिल्क बना करके तैयार कर लेते हैं। कस्टर्ड मिल्क बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सेम पैन का इस्तेमाल किया है और अब मैं इसमें हम तैयार किया हुआ मिल्क का मिक्सचर ऐड करेंगे और हमें इसे अच्छी तरीके से पकाना है एकदम स्लो फ्लेम पे।
तो पैन में कस्टर्ड पाउडर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैन में मैंने यहाँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पैन में मैंने पूरा कस्टर्ड वाला मिल्क ऐड कर दिया है और अब मैं इसे एकदम स्लो फ्लेम पे या फिर आप मीडियम फ्लेम पे भी इसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए पका सकते हैं। तो इस कस्टर्ड मिल्क को पकने में लगभग तीन से चार मिनट लगेगा मीडियम फ्लेम पे अगर आप इसे पका रहे हैं तो। और इसका जो टेक्सचर है ना, हमें एकदम स्मूथ करना है। अगर आप यहाँ पे बीच में से छोड़ देंगे तो नीचे से जो कस्टर्ड पाउडर है ना वो जम जाएगा और बीच बीच में गुठलियाँ पड़ जाएंगी, तो हमें ऐसा बिल्कुल नहीं चाहिए। तो लीजिए गाइस, कस्टर्ड मिल्क हमारा यहाँ पे एकदम अच्छी तरीके से तैयार हो चुका है। ये देखिए इसका टेक्सचर कुछ इस प्रकार से होना चाहिए और जब ये ठंडा होगा ना तो थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे जो कस्टर्ड मिल्क का टेक्सचर रखा है ना कुछ इस प्रकार से ही रहना चाहिए। तो अब मुझे इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र करना है और इसे हल्का सा ठंडा करने के बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी ताकि अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। उसके बाद मैं आपको इससे बहुत ज़्यादा टेस्टी सा royal falooda बनाना सिखाऊंगी
और बहुत ही अच्छी rose syrup की रेसिपी आज हम बनाएंगे, वो भी फटाफट से। और इतना ही नहीं गाइस, आज इस rose syrup से मैं आपको दो अलग तरीके की डिश भी बनाना बताऊंगी। तो आपको इस वीडियो में rose syrup की रेसिपी के साथ साथ आज मैं rose syrup रिफ्रेशिंग drink भी बनाना बताऊंगी और साथ ही में falooda में कैसे rose syrup यूज़ किया जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो गाइस इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखने के लिए बने रहिए। rose syrup बनाने के लिए हमने यहाँ पे ले लिया है एक नॉनस्टिक पैन। आप चाहें तो कढ़ाई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी रोज़ पेटल्स। हमने यहाँ पे ड्राई वाले रोज़ पेटल्स का इस्तेमाल किया है। ये मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाता है ड्राई वाले रोज़ पेटल। और आप चाहें ना तो जो फ्रेश गुलाब होते हैं ना, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं इस रेसिपी को तैयार करने के लिए। अगर आप फ्रेश गुलाब का इस्तेमाल करना चाहते हैं ना तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा गुलाब की ज़रूरत पड़ेगी, लगभग चालीस से पचास गुलाब की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे बेस्ट है ना इस तरीके से ड्राई वाले जो रोज़ पेटल्स आपको मार्केट में मिलते हैं ना, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका कॉस्ट सिर्फ फाइव रुपीज़ है। फाइव रुपीज़ में आपको आराम से सौ ग्राम तक गुलाब के सूखे फूल मिल जाएंगे। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी ऐड कर दिया है इसमें, और फिर से हम इसमें एक कप पानी और ऐड करेंगे। और इस स्टेज में फ्लेम को करूँगी ऑन, और मुझे इसे लगभग तीन से चार मिनट के लिए अच्छी उबाल आने तक हाई फ्लेम पे पकने देना है, ताकि जो इसका कलर है ना वो पूरा पानी में अच्छी तरीके से डिसॉल्व हो जाए, मिल जाए और पानी का कलर पूरी तरीके से चेंज हो जाए। तो चलिए दो से तीन उबाल जब ये आ जाएगी ना, फिर मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। जब तक गुलाब और पानी अच्छी तरीके से गर्म हो रहे हैं ना, थोड़ा सा मैं इसमें फ्लेवर देने के लिए यूज़ करने वाली हूँ इलायची। इलायची मैं इसमें दो से तीन ही ऐड करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि जो rose syrup है ना उसमें भी खुद का फ्लेवर होता है। थोड़ा सा हम इलायची डालेंगे इसलिए ताकि जब भी हम कोई स्वीट डिश बनाएं तो उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये ऑप्शनल है गाइस, आप डालना चाहे तो डालिए, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं। इलायची अगर डाल देंगे ना तो वो भी अच्छी तरीके से बॉयल हो जाएगा, फिर हम इसे छानेंगे तो बहुत ही आसानी से सिर्फ फ्लेवर उसका बचेगा।
सो गाइस आप देख सकते हैं कि पानी और गुलाब को पकते हुए अभी सिर्फ तीन से चार मिनट हुए हैं और जो गुलाब का कलर है ना पूरी तरीके से चेंज हो गया है। इसका कलर कहाँ गया मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए पानी के अंदर इसका कलर चला गया है। पानी का जो कलर है ना एकदम अच्छी तरीके से चेंज हो गया है और अभी तक मैंने इसमें किसी भी तरीके का कोई भी कलर ऐड नहीं किया है, फिर भी आप देख सकते हैं पानी का कलर बहुत ही अच्छा आया है। तो आइए अब इस स्टेज पे हम पानी को छान करके अलग कर लेते हैं और इस रोज़ पेटल्स को अलग कर लेंगे। तो हमने लिया है एक स्टेनर और स्टेनर से हम इसे बहुत ही आसानी से अच्छी तरीके से छान लेंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट। इसी तरीके से हमें छान लेना है इसे। आप चाहें तो कोई भगोने में डायरेक्टली इसे ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं स्टेनर के ऊपर डाल करके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने रोज़ पेटल्स को अलग कर दिया है और पानी को अलग, और आप देख सकते हैं कि पानी का कलर कितना अच्छा आया है। तो इस स्टेज में मैं फिर से फ्लेम को करूँगी ऑन और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ चीनी। तो मैं इसमें एक कप चीनी ऐड करूँगी। आप चाहें तो यहाँ पर जो मिश्री होती है ना उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर बड़े साइज़ की जो खड़िया चीनी होती है ना आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो हम इसमें चीनी ऐड करेंगे एक कप। चीनी डाल देने के बाद मुझे इसे अच्छी तरीके से पकने देना है। मैं इसे अच्छे से थिक करूँगी तब तक मुझे इसे पकने देना है। तो कंटिन्यूसली स्टर करते हुए इस rose syrup को हमें पकाएंगे। तो जब तक हमारे ये rose syrup पक रहा है ना, बचे हुए इंग्रेडिएंट्स को भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ रेड रोज़ कलर। ये कलर आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएगा, जिसे फूड कलर भी कहते हैं। और आप चाहें तो पाउडर फॉर्म में भी होता है, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन ये लिक्विड फॉर्म वाला जो कलर होता है बेस्ट होता है। तो अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो हम यहाँ पे लगभग तीन से चार ड्रॉप के करीब इस रोज़ कलर को ऐड करेंगे। रोज़ कलर डालने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर पूरी तरीके से चेंज हो गया है। तो अब मैं इसे थोड़ा सा फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें ऐड करने वाली हूँ रोज़ एसेंस, जो कि मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिलेगा। तो इसे भी हम ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, सिर्फ वन फोर टीस्पून के करीब ऐड करेंगे। और अब मैं इस सारे मिक्सचर को तब तक पकाऊंगी जब तक ये हल्का सा थिक नहीं हो जाता है। तो चलिए लगभग दो से तीन मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पर पकने देंगे। उसके बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाऊंगी। तो rose syrup हमारे बहुत ही आराम से पक रहे हैं। तो इसे हमें प्रिजर्व करना है लगभग छः महीने से साल भर तक के लिए। तो वो भी मैं आपको बताती हूँ कि आप इसे कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं। हम इसमें ऐड करने वाले हैं सिट्रिक एसिड, जिसे नींबू का सत कहते हैं। आप चाहें तो नींबू का रस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट रस से अच्छा है कि आप नींबू का सत यूज़ करिए। ये बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा और बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ थोड़ा सा पिंच ऑफ हमें यहाँ पर नींबू का सत की ज़रूरत है, सिट्रिक एसिड की। तो इसे डालने से क्या होता है ना कि ये जो सिरप है ना वो क्रिस्टलाइज नहीं होगा और काफ़ी लंबे समय तक इसी तरीके से स्टोर रहेगा। नींबू का सत डालने के बाद मैं इसे दो मिनट के लिए और पकाऊंगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि चीनी और सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिल गई हैं पानी के अंदर और काफ़ी थिक हो गया है, यानी rose syrup हमारा तैयार है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आप इसे कैसे पहचानेंगे कि rose syrup हमारा तैयार है। तो आप देख सकते हैं ना, कलछी के चारों तरफ rose syrup का ये देखिए कलर एकदम अच्छी तरीके से लगा है, यानी काफ़ी थिक हो गया है। और आप इसके ड्रॉप्स देख सकते हैं काफ़ी थिक हैं। और अब मैं आपको इसे टच करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए हल्की हल्की चिपचिपाहट हो रही है, एक तरह की चाशनी बनने शुरू हो गई है। तो इस तरीके से अगर आप बनाते हैं ना तो आपकी rose syrup बहुत ही परफेक्ट बनेगी। और जब आप इसे ठंडा करेंगे ना तो ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि इसका टेक्सचर तभी थिक नहीं हुआ है।
जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना, ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो चलिए अब मैं इसे एक स्टेनर के थ्रू अच्छी तरीके से छान लेती हूँ। ये देखिए एकदम परफेक्ट। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि rose syrup को मैंने अच्छी तरीके से ठंडा कर लिया है और अब आप इसका टेक्सचर देखिए, ये देखिए कितना ज़्यादा थिक है। तो अब मैं इसे ना एक एयर टाइट कंटेनर में फिल कर दूंगी ताकि मैं इसे साल भर यूज़ कर सकूं। तो लीजिए, बहुत ही सस्ते में बहुत ही बढ़िया और सालों साल तक चलने वाला हमारा rose syrup मार्केट से भी अच्छा बन करके तैयार हो गया है, वो भी बहुत ही सस्ते में। तो
तो लीजिए गाइस, हमारा कस्टर्ड मिल्क बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया था और मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट कुछ इसी प्रकार से होना चाहिए। और इसी के साथ साथ आप देख सकते हैं हमारे जो सब्जा सीड्स हैं, यानी जो चिया सीड्स हैं, हमने भिगो दिया था और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा हो गया। सिर्फ दो चम्मच हमने यहाँ पे सब्जा सीड्स लिया था और फूल करके दस से बारह, यानी मुझको तो ऐसा लगता है पंद्रह से बीस गुना बढ़ गया है। ये देखिए बहुत बढ़िया। और अब मैं आपको सेवई भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए सेवई भी हमारी बहुत ही अच्छे से ठंडी हो गई है। तो सेवई भी हमारी बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई है। और इसी के साथ साथ हमने यहाँ पे ले लिया है rose syrup. तो हमने यहाँ पे homemade rose syrup का इस्तेमाल किया है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए। और अगर आपके पास rose syrup नहीं है या फिर आप लाइक नहीं करते हैं तो जो किसान जैम होता है ना, आप थोड़ा सा पानी डाल करके उसे बॉईल कर लीजिए और ठंडा करने के बाद आप यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा हमने यहाँ पे कलरफुल टूटी फ्रूटी ले ली है। और अगर आप यहाँ पे कलरफुल टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे चेरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप देख सकते हैं मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिया है, ये टोटली ऑप्शनल है गाइस। तो मैंने कुछ बादाम और काजू को कट कर लिया है। तो चलिए जल्दी से अब हम royal falooda बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे royal falooda बनाने के लिए अपनी फेवरेट वाली ग्लास ली है जो मैं किसी के साथ शेयर नहीं करती हूँ। तो अब इस ग्लास में मैं सबसे पहले ऐड करूँगी हमारे rose syrup
है homemade rose syrup. अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो आपको नीचे लिंक मिला होगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं। rose syrup डालने के बाद अब मुझे इसमें ऐड करना है पकी हुई सेवई। हम इसमें डाल देंगे सब्जा सीड्स और अब मुझे इसमें डालना है थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। फिर से हम इसमें डालेंगे सेवई, फिर से हम थोड़ा सा इस पर ऐड करेंगे सब्जा सीड्स। अब हम इसमें डालेंगे rose syrup और अब हम इसमें ऐड करना है हमारा कस्टर्ड मिल्क और इसके ऊपर डालेंगे एक स्कूप ice cream के। थोड़ा सा गार्निश करने के लिए हम इसमें टूटी फ्रूटी डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और रोज़ पेटल और rose syrup से इसे गार्निश कर देंगे। और, और ये लीजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा डिलीशियस, एकदम ठंडी ठंडी royal falooda तैयार है खाने के लिए। तो गाइस, इस गर्मियों की सीज़न में आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और इस गर्मियों का मज़ा लीजिए। और भी वीडियोस देखने के लिए goldies kitchen को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना।